मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या आप सभी के सामने अपने वस्त्र उतार कर खड़े हो सकते हैं या किसी के सामने जाकर खड़े हो जाएं और उसको बोलें कि यह मैं खड़ा, जो चाहे देखना चाहते हो देख लो, जो चाहे करना चाहते हो कर लो। क्या आप अपना धन सबके सामने खुले में रख सकते हैं कि कोई भी उसे चुरा ले, या अपनी स्त्री या पुरुष को सभी को सौंप सकते हैं, या अपनी गाड़ी किसी को भी इस्तेमाल करने के लिए दे सकते हैं? यदि आपका इन सभी कार्यों के लिए जवाब ना में है तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्यों जब मन में आए तब आप किसी भी अनजान व्यक्ति के सामने अपना सब कुछ खोलकर क्यों खड़े हो जाते हैं? आप सोचते होंगे कि ये क्या सवाल है, हमने तो ऐसा कभी किया ही नहीं। परंतु आप में से बहुत से लोगों ने ऐसा किया है, कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं। ये चाहे किसी कारणवश हो या कौतूहलवश, हम सभी ये जानना चाहते हैं कि हमारे साथ क्या होने वाला है या मेरी इस समस्या का समाधान कैसे होगा या मेरी शादी कब होगी या मेरी विदेश यात्रा कब होगी या मैं ऐसा क्या करूं कि मुझे बढ़िया नौकरी भी मिल जाए, शादी भी हो जाए, विदेश भी चला जाऊं और नाम भी कमा लूं। और इस तरह के तमाम सवालों को लेकर उनका उपाय पूछने आप चले जाते हैं एक अनजान व्यक्ति के पास और अपना सब कुछ खोल कर खड़े हो जाते हैं। आप उसके सामने अपनी जन्म कुंडली खोल कर रख देते हैं और पूछते हैं अपनी समस्याओं का समाधान। मैं पूछना चाहता हूं कि ऐसे लोग कितने लोगों की समस्याओं का समाधान कर सकते हैं? क्या वे समाधान करने में सक्षम हैं? ज्योतिष एक गूढ़ विज्ञान है। यह एक डॉक्टर की मेडिकल की पढ़ाई करने जैसा है। कोई डॉक्टर आपको ठीक कर भी सकता है और नहीं भी। ऐसे ही कोई ज्योतिषी आपको कुंडली देखकर सही से उसको पढ़ भी सकता है और नहीं भी। ये आपका उपचार करते हैं, आप ठीक हो या ना हो ये अलग बात है। इन सब बातों को छोड़ दीजिए कि आपने उसके कहे के अनुसार काम किया परंतु बात नहीं बनी। आज मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ यह बहुत ही गूढ़ रहस्यमयी बात है जिसके बारे में आप जानते ही नहीं हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ।
होता यह है कि जब आप जन्म लेते हैं तो आपके जन्म के साथ ही आपके जीवन की एक एक बात, चाहे वो पूर्व जन्म की हो या आगे भविष्य में कुछ होने वाला हो, उसकी एक फाइल तैयार हो जाती है जिस पर सभी कुछ कोड वर्ड में लिखा होता है, या यूं कहें कि आपकी एक प्रतिलिपि तैयार हो जाती है। ये कोडिंग बहुत ही रहस्यपूर्ण होती है। ये आपके जन्म के समय ग्रहों नक्षत्रों पर आधारित होती है, जिसे भारतीय भाषा में जन्म कुंडली कहा जाता है, जिसके अंदर आपने पूर्व जन्म में क्या किया, अब क्या करने वाले हैं, आपके साथ क्या होगा, जीवन कैसा बीतेगा, मृत्यु कैसे होगी, इसको गूढ़ भाषा में लिखा होता है। या दूसरे शब्दों में कहूँ तो आप सारे के सारे उस किताब में बंद होते हैं। अब मैं जो आपको कहने जा रहा हूँ उसे ध्यान से सुनना। जैसे ही आप अपनी कुंडली किसी ऐसे व्यक्ति के सामने खोलकर रख देते हैं तो ये माने कि आपने अपने आप को बिना वस्त्रों के किसी के सामने खड़ा कर दिया है। जैसे हर व्यक्ति की एक औरा होती है, वैसे ही हर कुंडली की भी अपनी औरा होती है। औरा एक सूक्ष्म विज्ञान है जिसको देखकर किसी व्यक्ति के बारे में सब कुछ जाना जा सकता है। हर व्यक्ति का अपना औरा अलग होता है। एक समान औरा वाले व्यक्ति पास रहेंगे तो वे अपने आप को सहज महसूस करते हैं। जैसे ही कोई असमान औरा वाला व्यक्ति पास में आता है, वे असहज होना शुरू हो जाते हैं। तो जब आपकी कुंडली खोली जाती है तो उसकी ओरा में जो सामने देखने वाला व्यक्ति है उसका दखल शुरू हो जाता है और कुंडली के ओरा में बिगाड़ आना शुरू हो जाता है। इधर कुंडली की औरा खराब हुई, उधर आपकी औरा खराब हो जाती है, क्योंकि कुंडली आपकी प्रतिलिपि है, उसके साथ होने वाली घटनाओं का असर आप पर पड़ता है। अब मान लीजिए एक ज्योतिषी ने आपको उपाय बताए और आपका काम सही नहीं हुआ, तो आप चले जाते हैं दूसरे ज्योतिषी के पास अपनी कुंडली दिखाने और उसके सामने अपनी कुंडली खोलकर रख देते हैं। कुंडली की ओरा में फिर से गड़बड़ शुरू हो जाती है। इसको उदाहरण से समझाता हूँ। जैसे एक पेंटर एक कटोरी में पानी लेता है और एक रंग से अपनी पेंटिंग बनाना शुरू कर देता है। जैसे जैसे पेंटर पेंटिंग करता जाता है तो वो अपने ब्रश को साफ करने के लिए थोड़ा सा पानी में डुबो देता है, कभी नीला, कभी हरा, कभी पीला, चाहे जो भी रंग हो, ब्रश को साफ करने के लिए चाहिए उसमें थोड़ी मात्रा में ही रंग लगा हो, तो क्या पानी का रंग पहले जैसा रहेगा? नहीं।
तो ठीक ऐसा ही होता है आपकी कुंडली के साथ। जितने लोगों के सामने आप खोलते चले जाएंगे वह खराब होती चली जाएगी और फिर एक दिन तो वो अपना वजूद खो देगी। फिर चाहे आप कोई भी उपाय कर लें, कोई असर नहीं होगा। तो अब की बार किसी को कुंडली दिखाने से पहले जरूर सोचें कि क्या यह जरूरी है, क्या सामने वाला व्यक्ति इसके दोषों को दूर करके इसको सही कर सकता है। ज्योतिष एक विज्ञान है, बहुत उत्तम, परंतु अधूरे ज्ञान वाले के पास जाने से अच्छा है कि ना ही जाया जाए। खराब ओरा वाले लोग आपकी कुंडली की ओरा को भी खराब कर देते हैं। सही व्यक्ति का चुनाव कीजिए, नहीं तो प्रभु पर विश्वास कीजिए। उसने आपको आपके कर्मों के आधार पर रचा है। कर्म का पालन कीजिए, कुंडली अपने आप सही हो जाएगी। ओम नमः शिवाय।